नमस्कार आप सभी को। आप सभी के लिए लाया हूं मैं एक नई बिल्कुल प्रमाणिक अपडेट एचएससी की तरफ से। तो अभी कुछ दिन पहले मैंने आप सभी को बताया था कि 22 डिस्ट्रिक्ट से ये मांगा गया है कि आपके डिपार्टमेंट में कितनी Group D की पोस्ट खाली हैं। तो मैंने आपको बताया था ना, तो उसके बारे में मैं आपके सामने जानकारी लेकर आया हूं कि कितनी पोस्ट खाली हैं और Group D में इन चौदह हजार से अलग कितनी पोस्ट बढ़ने वाली हैं। सबसे पहले तो ये जानकारी, और इसके बाद मैं आपको जो जानकारी दूंगा वो ये दूंगा कि टीजीटी का परमानेंट रिजल्ट 95 में से आएगा, लेकिन कब आएगा, ठीक है। तो मेरे साथ आप जानकारी के लिए बने रहिए। और इस चौदह हजार में अगर प्लस होती हैं वैकेंसीज तो कट ऑफ आपकी कितनी डाउन जाएगी, ठीक है। तो प्लीज जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए हमारी अपडेट के लिए, और इस वीडियो को लाइक करना शुरू कर दें, क्योंकि मैं सिर्फ Group D और मीडियम क्लास के लोगों के लिए तत्पर हूं ताकि उनके घर में नौकरी आए। तो आइए चलते हैं भर्ती की जानकारी की तरफ। तो अभी मैं आपको बता दूं, सरकार ने घोषणा की थी कि हम भैया चौदह हजार का चार गुना बुलाएंगे तो उनका होता है छप्पन हजार, ठीक। आपको नहीं पता तो मैं आपको बता देता हूं, अभी इसी में अट्ठावन हजार भी बोला गया था, छप्पन से अट्ठावन हजार। तो इसमें जो वैकेंसी बढ़ी कितनी बढ़ी, दो हजार, ठीक है, दो हजार बढ़ गई। मैं आपको बता दूं, दरअसल ये वो वैकेंसी है दो हजार जिसकी प्रमाणिक रिपोर्ट है एचएससी के गुप्त सूत्रों के अनुसार। जो बाईस जिलों के डीसी थे उनसे जो रिपोर्ट मांगी गई थी कि भैया आपके यहाँ कितनी वैकेंसीज हैं उनके बारे में बताइए, तो लगभग लगभग दो से ढाई हजार के आसपास वैकेंसी निकलकर आई हैं। अब दो से ढाई हजार निकल के आई हैं तो भैया कितनी हो जाती है, चौदह हजार प्लस ढाई हजार, सोलह हजार पांच सौ भर्तियां होंगी। सोलह हजार पांच सौ नहीं, मैं आपको बता दूं एक्चुअल में ये तो दो हजार फिक्स हैं, इनसे अलग आपकी एक हजार और हैं, ठीक है, एक हजार और हैं। उनके बारे में अभी सरकार ने नोटिफिकेशन नहीं लाया। कभी भी आपका दो से तीन दिनों में, दो से तीन दिनों में नोटिफिकेशन आ जाएगा और एक पोर्टल भी खुलेगा आप सभी के लिए, खासकर Group D वालों के लिए। और Group D वालों के लिए उनके लिए खुलेगा जो अट्ठावन हजार से लेकर उनसठ हजार तक शॉर्ट लिस्टेड होंगे। कट ऑफ मैंने आपको बताई रखी है चौसठ, बासठ, तिरसठ, सॉरी इकसठ, ये लोग खासकर बासठ वाले, बासठ से लेके नीचे तक अपने DV के लिए तैयार हो जाएं। और ये जितने भी हैं अच्छे से तैयारी कर लें, कुल मिला के बात ये है। अब मैं आपको ले चलता हूं छप्पन सत्तावन की तरफ। भैया मैंने कहा था छप्पन सत्तावन का रिजल्ट पहले आ जाएगा। अब एचएससी के वकील ही ढीले पड़ गए, आर्ग्यूमेंट नहीं कर पाए, तो मैं क्या करूं इसमें बताओ। कि कोई जवाब ही नहीं दे पाया उन वकीलों के सामने। और एक वकील थे, वकील साहब थे, उनके आर्गुमेंट थोड़े से हैवी पड़े और जो हमारे एचएससी के वकील थे वो नहीं कर पाए। अब एचएससी के वकीलों को जो डेट मिली है वो आपको पता ही है, 6 मार्च मिली है, ठीक है। अब 6 मार्च की तैयारी कर रहे हैं ये लोग, अंदर की बात बता रहा हूं मैं, अच्छी वाली तैयारी बोल रहे हैं जिसको। तो ये जहां तक है 6 मार्च को क्लियर हो जाएगा छप्पन सत्तावन का मामला। छप्पन सत्तावन पर केवल एक ही केस है, वो रिपीटेड क्वेश्चन का, रिपीटेड क्वेश्चन का केस है बस, और कोई केस ही नहीं है, ठीक है। अब ये छप्पन सत्तावन का केस अगर 6 मार्च को क्लियर हो जाता है तो 6 मार्च की शाम को रिजल्ट आ जाएगा छप्पन सत्तावन का, ठीक है। छप्पन सत्तावन में बारह हजार के आसपास लोग हैं, ये वो ही हैं जिन्होंने Group D का एग्जाम दिया है। सरकार की सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि छप्पन सत्तावन क्लियर हो। और टीजीटी के भी कुछ बच्चे हैं, और ध्यान रहे आपको बात बता दूं टीजीटी के बारे में, चौहत्तर इकहत्तर हैं इसमें, चौहत्तर इकहत्तर। मास्टर नहीं लगे तो Group D में ही लग जाओ। ये टीजीटी वाले लेक्चरार, टी, पीजीटी, टीजीटी वाले लेक्चरार हैं ये, ये, ये चाहते हैं कि हम कभी भी मास्टर बन जाएं, और मास्टर ना भी बने तो Group D में तो कम से कम लगी जाए, लगी जाए ताकि हमें सरकारी नौकरी मिल जाए। तो ये इसका टीजीटी का फंडा। और टीजीटी का रिजल्ट पिचानवे में से कभी भी आ सकता है, अगर 5 नंबर का मामला सॉल्व नहीं हुआ, और नहीं होगा ये पिचानवे में से ही आएगा इसका रिजल्ट, मैं आपको बता दूं साफ साफ। लेकिन फिर भी सरकार 6 मार्च की वेट करेगी, क्योंकि टीजीटी का मामला और ग्रुप, अ, छप्पन सत्तावन का मामला भी छह, छह तारीख को ही है सारा कुछ, ठीक है। इसके बाद अगर छह मा-, छह मार्च को ये सब क्लियर हो जाता है तो 7 मार्च को कभी भी Group D का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। पर Group D का रिजल्ट आने से पहले आपको मैंने बता तो दिया कि अभी यानी कि 6 तारीख से, आज से लेकर कल परसों तक, आज से लेकर कल परसों तक आपकी, अ, पोर्टल खुलेगा पोस्ट प्रीफरेंस के लिए, जिसमें आपको यस और नो करना पड़ेगा कि आपको जॉब चाहिए या नहीं चाहिए, ठीक है। और जिनकी जॉब लग चुकी है, जिनने, जिन्होंने Group D का पेपर दिया है, उनकी तो वैसे ही कट जाएगी लिस्ट में से नाम, तो उसकी तो कोई दिक्कत ही नहीं। अब आते आते हैं लोकसभा पर। लोकसभा की जो डेट है वो तेरह तारीख, लोकसभा के जो चुनाव की डेट है वो 13 तारीख के बाद शायद घोषणा होगी उसकी, तो 13 तारीख से पहले ये कोशिश करेंगे करने के लिए। अब आ जाते हैं स्पोर्ट्स कोटा की तरफ। स्पोर्ट्स कोटा की जो लिस्ट है कट ऑफ की जो लिस्ट है वो कभी भी आ सकती है संडे शाम तक, यानी कि आज शनिवार है, कल संडे तक। और आपको बता दूं स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स कोटा की कट ऑफ, स्पोर्ट्स कोटा की कट ऑफ बता देता हूं फिक्स। तुम भी कहोगे कि सर बिल्कुल एक्चुअल रिपोर्ट दे रहा हूं। स्पोर्ट्स कोटा की कट ऑफ जनरल की देख लो भैया, स्पोर्ट्स कोटा की 40 से 41, ठीक है। और एससी की बता देता हूं डायरेक्ट, इसी से आप आइडिया लगाना, 36 एससी, ये स्पोर्ट्स कोटा की अब कट ऑफ है, ठीक है। और इसकी लिस्ट कभी भी आ सकती है आज शाम तक, ये है अब तक की अपडेट। और टीजीटी का रिजल्ट भी आपको बता दूं, कभी भी रिजल्ट देंगे ये 95 में से ही देंगे, और ग्रुप डी का भी रिजल्ट देंगे तो ये 95 में से देंगे। अगर फिर भी आप सभी का किसी का कोई डाउट है तो मेरे उस वीडियो को देख सकते हो जिसमें मैंने कट ऑफ बताई गई है, बिल्कुल एक्चुअल और फैक्चुअल, फैक्ट पर आधारित है। कितने लोग भर्ती हुए हैं, कितने लोग दिल्ली पुलिस में लगे हैं, कितने लोग, अ, डीएसएसबी में लगे हैं, कितने लोग ग्रुप डी के, और कितने लोग कहां-कहां लगे हैं, हरियाणा पुलिस में कितने लोग लगे हैं, मैंने सब कुछ बताया हुआ है फिक्स। तो आप सभी देख सकते हो जो अच्छे-अच्छे लोग थे ग्रुप डी में से निकल गए हैं, और ग्रुप डी में केवल वही लगेंगे जो ग्रुप डी के ही लायक है, जिनके ग्रुप डी के ल-, लगभग लगभग नंबर है सिलेक्शन के लायक। तो आई होप मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके अच्छे से समझ में आ गई होगी। कैमरामैन, तो आप सभी रुकिए एक सेकंड, आप सभी मेरी बात समझें, जो भी मैंने आपको जानकारी दी है बिल्कुल फैक्ट पर दी है, और आप सभी ध्यान दें, प्लीज इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और जो भी लोग नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आपको बिल्कुल ऑथेंटिक और प्रमाणिक जानकारी दे सकूं। और आप लोग आई होप मेरी इस जानकारी से खुश होंगे, तो प्लीज जरूर लाइक करें, लाइक। और किसी का कोई डाउट हो तो कमेंट कर सकते हैं, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा व्हाट्सएप, इंस्टा, फेसबुक पर शेयर करें। नमस्कार।